दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihar समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में आज मिले 442 नए कोरोना मरीज, पटना में एक सौ उनतीस केसेस। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 442 नए मामले सामने आए हैं। वहीं बात राजधानी पटना की बात करें तो एक सौ उनतीस नए केसेस मिले हैं। बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या घटकर उनतीस सौ सोलह हो गई है। आपको बता दें कि बिहार में पिछले 24 घंटे में एक लाख छत्तीस हजार चार सौ तिरालीस लोगों की कोरोना जांच में 442 नए मामले सामने आए हैं, जबकि इसके पहले दिन एक लाख सैतालीस हजार छह सौ इक्कीस लोगों ने कोरोना टेस्ट कराया था, जिसमें कुल चार सौ छियानवे मामले मिले थे। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्कूल खोलने के साथ घटाई जाएगी पाबंदियां, आज जारी होगी नई गाइडलाइन, संक्रमण दर में तेईसवें नंबर पर है हम। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर में अब स्कूल खोलने की तैयारी लगभग पूरी हो गई है। बिहार सरकार 6 फरवरी यानी आज नई गाइडलाइन जारी करेगी। स्कूल खोलने के साथ बाजारों में रात आठ बजे की पाबंदियों को भी घटाया जा रहा है। कोरोना के नई गाइडलाइन के साथ अब आम लोगों को कई तरह के राहत देने की तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि राज्य में संक्रमण दर फिलहाल जीरो दशमलव उनचालीस प्रतिशत है। नए संक्रमण के मामले में बिहार अभी देश भर में तेईसवें नंबर पर है। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार ने स्कॉलरशिप के लिए इकतीस सौ दस करोड़ रुपए किए जारी, जानिए कौन से छात्र उठा सकेंगे लाभ। जी हाँ, बिहार सरकार ने छात्रवृत्ति के लिए इकतीस सौ दस करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। बता दें कि पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्राओं को जल्द ही स्कॉलरशिप मिल सकता है। सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष में पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा राय के तहत संबंधित छात्र छात्राओं के छात्रवृत्ति भुगतान के लिए राशि जारी कर दिया है। इससे प्रारंभिक से लेकर उच्च माध्यमिक विद्यालयों में अध्ययनरत पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के स्टूडेंट को छात्रवृत्ति उनके बैंक खाते में जल्द भेजी जाएगी। वहीं सरकारी स्कूलों में उपलब्ध कराए गए नल जल कनेक्शन और अन्य सुविधाओं से संबंधित सूचना मेगा सॉफ्ट पोर्टल पर अपलोड होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ से मिलेगी निजात, छोटी छोटी नदियों को जोड़ने की तैयारी कर रही है नीतीश सरकार। जी हाँ, हर साल बाढ़ से परेशान होने वाले बिहार के लिए सरकार एक योजना तैयार कर रही है। इसके तहत छोटी छोटी नदियों को जोड़ा जाएगा। नीतीश कुमार की सरकार उन छोटी छोटी नदियों को जोड़ने की तैयारी कर रही है, जिनके जोड़ने से न सिर्फ बिहार में बाढ़ से राहत मिलेगी, बल्कि छोटी नदियों के आपस में जोड़ने से जल भी संरक्षित रहेगा और साथ ही इससे सिंचाई कार्य में भी सुविधा होगी। इसके लिए जरूरी निर्देश मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दे दिया है। शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जल संसाधन विभाग के महत्वपूर्ण योजनाओं की समीक्षा बैठक बुलाई गई थी। इस मीटिंग में सीएम नीतीश ने जल संसाधन विभाग की योजनाओं की जानकारी ली। सीएम ने बैठक में कहा कि सात निश्चय टू के अंतर्गत हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचना हमारा निश्चय है और इसके लिए संबंधित विभागों को प्राथमिकता के निर्धारित करते हुए कार्य शुरू करने का निर्देश दे दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बेहतर काम के लिए बिहार के 24 जिलों के डीएम को प्रधानमंत्री पुरस्कार से किया जाएगा सम्मानित। जी हाँ, लोक प्रशासन में उत्कृष्ट कार्यों के लिए बिहार के 24 जिलों के डीएम को प्रधानमंत्री पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस पर दिल्ली के विज्ञान भवन में यह सम्मान समारोह आयोजित किया जाएगा। 2021 में लोक प्रशासन के कार्यों में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार का निर्धारण किया गया है। ये पुरस्कार देश में सिविल सेवकों द्वारा दिए गए अनुकरणीय कार्य को स्वीकारने, मान्यता देने और पुरस्कृत करने हेतु तो तैयार किया गया है। बिहार के लिए खुशी की बात यह कि इसमें बिहार के 24 जिलों के डीएम का नाम शामिल किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में मौसम ने तोड़ा पिछले सात साल का रिकॉर्ड, जाने अगले 48 घंटे का पूर्वानुमान। जी हाँ, बिहार में अभी कुछ दिनों तक ठंड जारी रहेगी। प्रदेश में औसत तापमान सामान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस नीचे है। फरवरी का तापमान पिछले सात सालों में सबसे कम है। आईएमडी की रिपोर्ट के मुताबिक अगले 48 घंटे में प्रदेश के औसत तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज होने के आसार है। पछुआ हवा के 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहने की वजह से ठंड का अनुभव अधिक हो रहा है। हालाँकि अगले 24 घंटे में उत्तर मध्य और उत्तर पूर्व में हल्की बारिश हो सकती है। बड़ी खबर, बिहार में बढ़ रहे अपराध, कानून व्यवस्था को लेकर सीएम नीतीश नौ को करेंगे रिव्यू मीटिंग। जी हाँ, बिहार में हत्या, लूट, अपहरण, रेप की घटनाएँ लगातार हो रही है। बढ़ते अपराध को लेकर आम आक्रोश है। विपक्ष के नेता भी लगातार सरकार पर निशाना साध रहे हैं। ऐसे में अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसको लेकर 9 फरवरी को समीक्षा बैठक बुलाई है। इस बैठक में बिहार के डीजीपी सहित राज्य पुलिस के सभी आला अधिकारी शामिल होंगे। नीतीश कुमार ने इससे पहले 15 नवंबर को लॉ एंड ऑर्डर की बैठक बुलाई थी। उसमें उन्होंने अधिकारियों को कई तरह के महत्वपूर्ण निर्देश भी दिए थे। अब इस बैठक में वे समीक्षा करेंगे कि उन निर्देशों को कितना पालन बिहार पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों द्वारा किया जा रहा है। मुख्यमंत्री कुछ नए निर्देश भी दे सकते हैं। दरअसल यह बैठक 6 फरवरी को होने वाली थी, परंतु बाद में इसे आगे बढ़ा दिया गया है। अगली बड़ी खबर 48 घंटे की बारिश ने धो दिया हवा का प्रदूषण। 320 से 80 पर पहुँच गया है पटना का एयर क्वालिटी इंडेक्स। बारिश थमी तो बढ़ने लगा है जहर। जी हाँ, बिहार में दो दिनों तक बारिश से ठंड बढ़ी है और परेशानी हुई है, लेकिन पटना की जहरीली हवा से लोगों को थोड़ी राहत मिल गई है। हवा में घुलता प्रदूषण का जहर दो दिन की बारिश में ही धुल गया है। दो दिन पहले पटना का एयर क्वालिटी इंडेक्स 320 था, जो कि बहुत खराब था, जो अब 80 पर पहुँच गया है। लेकिन बारिश के थमते ही फिर हवा जहरीली होने लगी है। रात में बारिश बंद हुई तो सुबह पटना का एयर क्वालिटी इंडेक्स 80 से 100 पहुँच गया है। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड और मौसम विभाग ने खराब एयर क्वालिटी इंडेक्स को सेहत के लिए काफ़ी घातक बताया है। अगली बड़ी खबर, सड़सठवीं बीपीएससी परीक्षा में 555 से बढ़कर अब 802 सीटों तक पहुँची वैकेंसी। जाने पीटी एग्जाम में क्या मिलेगा फायदा। जी हाँ, सड़सठवीं बीपीएससी में अब फिर एक बार सीटों का इजाफा हुआ है। इस बार बीपीएससी सड़सठवीं संयुक्त यानी कि प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में अब तीन रिक्तियों को जोड़ दिया गया है। अब कुल रिक्तियों की संख्या 802 हो गई है। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के अवर निबंधक व संयुक्त अवर निबंधक के दो दो पदों पर एवं अधीक्षक मद्य निदेश के दो पदों को जोड़ा गया है। आपको बता दें कि शुरुआत में केवल 555 सीटें इस वैकेंसी में थी, लेकिन बीच-बीच में कई बार सीटों की संख्या में इजाफा होता रहा और अब ये वैकेंसी 800 से अधिक सीटों के लिए हो चुकी है। अगली बड़ी खबर, इंटरमीडिएट परीक्षा के चौथे दिन प्रदेश भर में बासठ परीक्षार्थी हुए निष्कासित, पाँच छात्र दूसरे के बदले एग्जाम देते पकड़े गए। जी हाँ, प्रदेश भर में चौदह सौ इकहत्तर परीक्षा केंद्रों पर बिहार इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 का आयोजन चल रहा है। इंटरमीडिएट परीक्षा के चौथे दिन शुक्रवार को पहली पाली में विज्ञान और वाणिज्यिक संकाय के छह लाख इकतीस हजार आठ सौ अस्सी परीक्षार्थियों के लिए अंग्रेजी विषय की परीक्षा आयोजित की गई थी। द्वितीय पाली में कला संकाय के पाँच लाख पंचानवे हजार पाँच सौ तेरह परीक्षार्थियों के लिए इतिहास विषय की परीक्षा संपन्न हुई, जिसमें इंटरमीडिएट परीक्षा के चौथे दिन कदाचार के आरोप में कुल बासठ परीक्षार्थी निष्कासित किए गए, जिसमें नालंदा में सर्वाधिक सत्रह और रोहतास में बारह परीक्षार्थी निष्कासित किए गए हैं। अगली बड़ी खबर, अब गाँव में सफाई पर जोर, चौसठ ग्राम पंचायत में प्रत्येक घर को मिलेंगे दो डस्टबिन, एक साल तक कचरा उठाव मुफ्त। जी हाँ, पटना को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए अब गांवों में भी सफाई अभियान पर फोकस किया जाएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में भी लोगों को सूखा और गीला कचरा को अलग-अलग रखने को जागरूक किया जाएगा। कचरा का शहरी क्षेत्रों की तरह एक घर घर से उठाव होगा। डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कहा है कि पहले चरण में जिले के चौसठ पंचायतों के चयनित किया गया है। इसकी मंजूरी शुक्रवार को जिला जल एवं स्वच्छता समिति ने दे दी है। इन पंचायतों में ठोस और तरल कचरा का प्रबंधन किया जाएगा। इसके तहत प्रत्येक घर को निःशुल्क दो डस्टबिन दिए जाएँगे। लोग घरों की कचरा रखेंगे। इस कचरे के उठाव के लिए प्रत्येक वार्ड में एक गाड़ी होगी। इस गाड़ी के माध्यम से कचरा का उठाव कर एक जगह निस्तारण किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, दैनिक सफाई कर्मियों के मजदूरी पचास रुपये बढ़ाई गई। जी हाँ, नगर निगम में कार्यरत दैनिक सफाई मजदूरों की मजदूरी में पचास रुपये की बढ़ोतरी की गई है। सशक्त स्थायी समिति की बैठक में दैनिक सफाई कर्मियों के हित में यह निर्णय लिया गया है। कुशल सफाई कर्मियों को अभी तक चार सौ रुपये दैनिक मजदूरी दी थी, जिसे बढ़ाकर साढ़े चार सौ रुपये कर दिया गया है। वहीं अति कुशल सफाई कर्मियों को चार सौ पच्चीस रुपये मिलते थे, जो बढ़कर चार सौ पचहत्तर रुपये हो जाएँगे।
अगली बड़ी खबर, बिहार में मैट्रिक परीक्षा में ओएमआर और उत्तर पुस्तिका पर रहेगी परीक्षार्थी की फोटो। जी हाँ, बिहार में होने वाले मैट्रिक परीक्षा में ओएमआर उत्तर पत्रक और उत्तर पुस्तिका दोनों पर छात्र की फोटो रहेगी। फोटो से छात्र के चेहरे का मिलान वीक्षक आसानी से कर सकेंगे। इसके अलावा उपस्थिति और अनुपस्थिति पत्रक पर भी छात्रों की फोटो रहेगी। इससे फर्जी तरीके से परीक्षा दे रहे छात्रों को आसानी से पकड़ा जा सकेगा। इसकी जानकारी बिहार बोर्ड ने सभी परीक्षा केंद्रों को दे दी है। इंटर परीक्षा के साथ ही मैट्रिक वार्षिक की तैयारी बिहार बोर्ड ने शुरू कर दी है। ज्ञात हो कि मैट्रिक वार्षिक परीक्षा सत्रह से चौबीस फरवरी तक होगी। परीक्षा में सोलह लाख अड़तालीस हजार आठ सौ चौरानवे परीक्षार्थी शामिल होंगे। अगली बड़ी खबर, पीएम मोदी ने किया स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का इनॉग्रेशन। 216 फीट ऊंची दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मूर्ति, यहाँ 108 मंदिर, बजट अयोध्या के राम मंदिर से भी ज्यादा। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार शाम को वैष्णव संप्रदाय के संत स्वामी रामानुजाचार्य के 216 फीट ऊंची मूर्ति का इनॉग्रेशन किया। हैदराबाद में स्थापित की गई इस प्रतिमा को स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का नाम दिया गया है। यह दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बैठे हुई मूर्ति है। इस मूर्ति के साथ 108 मंदिर बनाए गए हैं, जिन पर कारीगरी ऐसी है कि कुछ मिनट को पल के ठहर से जाती है। साथ ही 120 किलो के सोने का इस्तेमाल करते हुए आचार्य की एक छोटी मूर्ति भी बनाई गई है। इस प्रोजेक्ट पर 1400 करोड़ रुपए से भी ज्यादा खर्च हुए हैं, जो अयोध्या में 1100 करोड़ की लागत से बन रहे राम मंदिर से भी ज्यादा है। अगली बड़ी खबर, इग्नू में री रजिस्ट्रेशन व एडमिशन की तिथि बढ़ी। जनवरी 2022 सत्र में 10 फरवरी तक री रजिस्ट्रेशन व एडमिशन, एस सी एस टी छात्रों का फ्री में होगा एडमिशन। जी हाँ, इग्नू ने यूजी और पीजी में री रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ा दी है। इग्नू शिक्षार्थी सहायता केंद्र पूर्णिया के समन्वयक प्रोफेसर गौरीकांत झा ने जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि जनवरी 2022 सत्र के लिए फिर से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की अंतिम तिथि 10 फरवरी तक बढ़ा दी गई है। इसकी सूचना इग्नू के विद्यार्थी पंजीयन विभाग के उप निदेशक डॉक्टर रंजिता पांडा के द्वारा जारी की गई है। आज आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में सात फरवरी से स्कूल कॉलेज को खोलना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।